आज हम बनाएँगे बिल्कुल मार्केट जैसी कुरकुरी, क्रिस्पी और क्रंची आलू का चिप्स। ये कच्चे आलू से बना हुआ चिप्स है। आप यकीन मानिए कि आप इस तरह का अपने घर में चिप्स बनाएँगे तो बाज़ारों का चिप्स खाना भूल जाएँगे। और ये ऐसा चिप्स है कि बनाए जाओ और खाते जाओ। घर में जो डेली यूज़ आलू होता है, उसी आलू से आप चिप्स बना सकते हैं। तो चलिए चिप्स बनाना मैं शुरू करती हूँ। मैं आलू को ले ली हूँ। आलू तो सभी के किचन में अक्सर रहता है। अभी तो नया नया आलू उतरा हुआ है। इसका चिप्स बनाने में और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। मैं आलू को इसे छिलका उतार लेती हूँ। आप आलू से छिलका को अच्छे से उतार लें। मैं सारे आलू को छिलका को उतार लेती हूँ। मैं आलू से छिलका को उतार ली हूँ और इसे पानी में मैं डाल दी। पानी में डालने से हमारा आलू जो है, ये कालापन नहीं होगा। इसी तरह से ये बहुत ही ताज़े आलू रहेगा। कलर भी इसका कालापन नहीं होगा। मैं इसे पानी से निकाल लेती हूँ और एक सूती कपड़ा लेकर इसे अच्छे से आलू को मैं पोंछ लेती हूँ। आप इसे पानी को अच्छे से सूती कपड़ा से इसे सुखा लें। मैं सारे आलू को अच्छे से इसे पानी से पोंछ ली हूँ। अब जो चिप्स काटने वाला मशीन जो रहता है, उससे मैं इसे काट लेती हूँ। देखिए, इधर जो है, ये डिजाइन वाला है। इसे डिजाइन का चिप्स निकलेगा, जैसे आलू का चिप्स लेज उज रहता है उस तरह का। धीरे धीरे करके चिप्स को आप काट ले। आप चाहे तो इस डिजाइन के भी बना सकते हैं या दूसरा डिजाइन के भी बना सकते हैं। मैं सारे चिप्स को इसे काट ली और पानी को मैं अच्छे से इसे सूती कपड़ा से इसे सुखा ली कि ये छानने में बहुत ही अच्छे से ये छना जाए और कुरकुरी बनकर तैयार हो। ये देखिए कंघी का डिजाइन बन गया है और चिप्स को मैं काट ली हूँ। अब मैं चलती हूँ, छान लेती हूँ। जब आप इस तरह की चिप्स अपने घरों में बनाएँगे तो बाज़ार का खाना चिप्स भूल जाएँगे। चलिए चिप्स को छानने के लिए मैं गैस को जला लेती हूँ। कढ़ाई को मैं गैस पे रखकर कढ़ाई को मैं गर्म कर लेती हूँ। इसमें तेल को मैं डाल दी हूँ। तेल हमारा अच्छे से गर्म है। तेल को आप बहुत ही अच्छे से इसे गर्म कर लें। तेल हमारा गर्म है। अब मैं चिप्स को इसमें डाल देती हूँ। आप धीरे धीरे करके चिप्स को डाल दें, ऐसे मिला लें। आप इसे मिलाते रहें। आप गैस को हाई फ्लेम पर रखें, क्योंकि चिप्स डालने से हमारा तेल का जो टेम्परेचर है ये लो हो जाएगा। मैं हाई पे रखूँगी तो हमारा तेल का टेम्परेचर ठीक रहेगा। इससे हमारा चिप्स जो है, ये अच्छे तरह से पकेगी और थोड़ी देर बाद इसे आप कम कर सकते हैं और कम करके इसे अच्छे से आप चिप्स को पका लें। तो आपके जो ये चिप्स है, ये बहुत ही कुरकुरी और क्रिस्पी क्रंची बनकर तैयार होगा। तो हमारा चिप्स जो है, ये बहुत ही कुरकुरी बनकर तैयार हुआ है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। चिप्स पूरी तरह से ये पक गई है। अब मैं इसे तेल से अच्छे से निकाल लेती हूँ। अब सारे चिप्स को आप निकाल लें और दूसरी बार इसी तरह से आप चिप्स को छान लें। मैं दूसरी बार चिप्स को डाल देती हूँ। इसी तरह से आप गैस को हाई ही रखें, इससे हमारा चिप्स जो है ये पूरी तरह से पक जाएगी और ये तेल का जो टेम्परेचर है ये लो नहीं होगा और हमारा चिप्स है ये बहुत ही कुरकुरी और क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। आप इसे चलाते रहें ताकि हमारा चिप्स जो है ये जले नहीं। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो हमारी कुरकुरी क्रंची चिप्स बनकर तैयार है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। आप तेल से चिप्स को अच्छे से निकाल लें। हमारा चिप्स बनकर तैयार है। अब मैं कुछ इसमें चटपटी मसाला को डाल देती हूँ। ये बहुत ही क्रंची बनकर तैयार हुआ है, कुरकुरी भी है। इसमें मैं सूखा मसाला को डाल देती हूँ। थोड़ा सा मैं गरम मसाला को डाल देती हूँ। अब मैं इसमें गोल मिर्च और जीरा का पाउडर डाल देती हूँ। थोड़ा सा मैं लाल मिर्च का पाउडर डाल देती हूँ। आमचूर पाउडर डाल देती हूँ। इससे हमारा चिप्स जो है बहुत ही टेस्टी लगेगी। स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे मैं चम्मच से मिला लेती हूँ। आप चाहे तो हाथों से भी अच्छे से इसे मिक्स कर लें तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप इसे चाहे तो बोतल में भरकर आप रख सकते हैं कुछ दिनों के लिए। ये चिप्स जो है ये बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में।
हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मिलती हूँ आप सभी से कल नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। तो चलती हूँ आप सभी के लिए नई वीडियो को तैयारी करने के लिए। कल मिलती हूँ इसी समय।